दोस्तों welcome back to the new video. आज की वीडियो में मैं आपको फ्रेश लेवल बताने वाला हूं bank nifty और निफ्टी के। दोस्तों स्पेशली मैं आज bank nifty को पूरा इन डेप्थ एनालिसिस करने वाला हूं। दोस्तों जैसा हमने एनालिसिस किया था प्रीवियस, अ, हमारे निफ्टी की वीडियो में, अब निफ्टी ने बहुत अच्छा वेल परफॉर्म किया आज के दिन, बट अब इस बार bank nifty भी चल चुका है। मतलब bank nifty भी शांत था, शांत था और अब फट चुका है। अब क्या bank nifty में भी रैली देखने को मिलेगी 2 से 4000 पॉइंट की? ये सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं आज की वीडियो में। इसी के साथ bank nifty के साथ कौन से स्टॉक जा सकते हैं ऊपर। आज आपको पता है, आज निफ्टी, आज हमारा एसबीआई का रिजल्ट आया है, बहुत बढ़िया रिजल्ट आया है, ठीक है, प्रॉफिट बहुत इंक्रीज हुए हैं। अब समझेंगे कि कल हम क्या करके चले एसबीआई में, बाय या सेल, सब कुछ रणनीति मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों वीडियो का लाइक हम रखते हैं मैक्सिमम, मैं चाहता हूं इस वीडियो पे मैक्सिमम लाइक करें। Share market के डेली अपडेट्स के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा टेलीग्राम चैनल, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों आइए हम जानते हैं bank nifty कल के डेट में क्या कर सकते हैं। तो देखिए bank nifty ने, अ, एक रेंज जो बनाया था, बॉक्स पैटर्न जो बनाया था, उस बॉक्स पैटर्न के बिल्कुल ये एंड छोर पे आ गया, यानी बिल्कुल रेजिस्टेंस पे आ गया है। एंड ये रेजिस्टेंस आज क्रॉस कर चुका था, हल्का फुल्का क्लोजिंग नीचे दिया है, ठीक है। दोस्तों बहुत खुशी हो रही है मेरे को जान के कि निफ्टी bank nifty रफ्तार भर रहे हैं धीरे धीरे, राइट। और मैं ये, अ, 2 से 3 महीने से लगातार बोलते आ रहा हूं कि आप आराम से इसको एक्युमुलेट कर, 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 करके चलिए, करके चलिए, करके चलिए। आप सुनिएगा, अब कल है वीकली एक्सपायरी, ठीक है, तो कल का दिन बहुत स्पेशल होने वाला है, राइट। देखो जी, अब जो रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस के बिल्कुल ये, अ, एंड पे आके खड़ा हो चुका है, यानी प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिली लास्ट में। अब मैं अगर मैं आपको 5 मिनट का चार्ट दिखाऊं, 5 मिनट के चार्ट पे आपको ये देखो एक रेजिस्टेंस बनते हुए दिख रखा है, ये वाला, ठीक है, इधर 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 इधर, राइट। अब दोस्तों कल के डेट में अगर हमारा bank nifty छत्तीस हज़ार, अ, तीस के ऊपर क्लोज होता है तो आपको बाय करके चलना है, ठीक है। ये हो गया आपका बाइंग का लेवल। ऐसे लोग आपका 35,960 का, ऑल राइट। एंड जो आपका टारगेट होगा वो होगा 36,150 का, सेकंड टारगेट होगा 36,250 का, थर्ड टारगेट होगा 36,350 का। ये तीन टारगेट को आप एक्यूमुलेट करके चल सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, अब चूंकि bank nifty लगातार 2 दिन भयंकर भाग चुका है, राइट, तो, तो मार्केट हो सकता है रिट्रेसमेंट करे पहले, उसके बाद ऊपर जाए। मैंने क्या बताया, मार्केट हो सकता है रिट्रेसमेंट करे उसके बाद ऊपर जाए, तो आपके, आपको इसके लिए रेडी रह के चलना है, क्योंकि देखिए कोई भी मार्केट में मोमेंटम तेजी से नहीं आती, it has to retrace a bit, फिर नॉर्मल होगा, फिर नॉर्मलाइज होगा, फिर जाके ऊपर जाने को रेडी ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो मैं तो देखो अभी बुलिश में हूं फॉर श्योर, और ये जैसी सस्टेन किया ना, मैं बता रहा हूं, लिटरली बता रहा हूं, 38,000 के लेवल आने वाले हैं, ध्यान रखो 38, हाँ जी 38,000 के लेवल। ये मैं आपको दावा दे रहा हूं। और ये ऐसे नहीं, राइट, रैंडमली नहीं, मैं आपको अनु, अपने अनुभव से बता रहा हूँ, राइट। कोई भी यूट्यूब पे आपको ये नहीं बोलेगा, लेकिन हाँ आने वाले अपकमिंग ये अब अपकमिंग मंथ्स में आपको bank Nifty फॉर श्योर इतना लेवल दिखा देगा, अगर हमारा bank Nifty लगातार अगर छत्तीस हज़ार के ऊपर सस्टेन करता है तो। अच्छा, कौन सा कॉल ऑप्शन लेके चलें मैं आपको बताऊंगा वीडियो के एंड में, देखिएगा आप ध्यान ध्यानपूर्वक वीडियो को, ठीक है दोस्तों। ये रणनीति है। तो अब जैसे मान लीजिए अगर सस्टेन करता है तो हमको वीकली टारगेट क्या देखने को मिल सकते हैं। देखिए हमको अगर अगर ये छत्तीस हज़ार का लेवल लगातार सस्टेन करता है तो हमको वीकली टारगेट देखने को मिल सकते हैं thirty six thousand five hundred and thirty seven thousand के, ठीक है। ये वीकली दो टारगेट्स हैं जिन पे आप ध्यान रख के चल सकते हैं। और एसबीआई का रिजल्ट भी अच्छा आए हैं, उसको भी हम कंसिडर करेंगे। एसबीआई का रिजल्ट भी बढ़िया है तो बैंकिंग स्टॉक थोड़ा सपोर्ट करेंगे निफ्टी बैंक को फॉर श्योर। तो कल के लिए बट दोस्तों मेरी यही रणनीति है फॉर श्योर bank Nifty में। और अगर मैं आपको किसी देखो और दिखाऊं तो देखो ये सपोर्ट लगातार ही ना बहुत बार सब इसने सपोर्ट को बचाया था और ये फाइनली ये ब्रेकआउट दे चुका है। ये क्लियर कट संकेत दे रहा है कि now it is ready to move up. अगर मैं देखो लाइन को थोड़ा सा नीचे करूँ ना तो ये तो क्लियर कट देखो वैसे ब्रेकआउट है ही है, ठीक है दोस्तों। पहले ये कंसल्टेशन करने के बाद ही ऊपर जाएगा, ठीक है। हो सकता है देखो फर्स्ट हाफ में हमारा bank Nifty ऊपर चले जाए, सेकंड हाफ में प्रॉफिट बुकिंग आए, ध्यान रखना। तो फर्स्ट हाफ में आप एक अच्छा खासा मोमेंटम प्रॉफिट बुक करके निकल जाइएगा, सेकंड हाफ में प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है क्योंकि दो दिन से लगातार चढ़ रहा है। ऑलराइट दोस्तों, गैप अप खुलता तो थोड़ा अवॉइड करना। अगर गैप अप खुलने के बाद अगर लगातार हैमर हमको बनाते हुए दिखता है बुलिश हैमर, तो आपको कंसिडर करके चलना है हाई के ऊपर बाइंग के लिए, ठीक है। अदरवाइज अगर गैप अप खुलता है चांसेस हैं प्रॉफिट बुकिंग के, ठीक है। फ्लैट खुलता है तो ही हमारे लिए बढ़िया मौका होगा दोस्तों bank Nifty में। दोस्तों इसके साथ हम कौन से स्टॉक को कल बाय करके चलेंगे, तो देखो हमारे पास एसबीआई का स्टॉक है। दोस्तों एसबीआई हमने आपको शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग का भी स्टॉक दिया टेलीग्राम पे, अगर आप जुड़ना चाहते हैं टेलीग्राम चैनल में जाकर जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। तो देखो अभी ब्रेकआउट दे दिया और इसका रिजल्ट बहुत बढ़िया आया फॉर श्योर, राइट। तो हम बाय करके चलेंगे। देखो चूंकि थोड़ा सा आज लास्ट में नीचे आया है, अब ऐसे नहीं छोड़ेंगे इसको, ठीक है। We will go for the buy. कितने के ऊपर, देखो समझो मेरी बातों को, सपोर्ट बन रहा है और ये इधर देखो रेजिस्टेंस बन रहा है, ठीक है। तो हम आराम से कल इसके ऊपर बाय करके चलेंगे, ठीक है। कितने के ऊपर, we can go for the buy above 458 के ऊपर, ठीक है। एसएल हमारा क्या होगा, 456 का एसएल होगा। दोस्तों जो आपके टारगेट होंगे वो होगा 464 का, जो आपका सेकंड टारगेट वो होगा 466 का। ये दो टारगेट होंगे एसबीआई में, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, because what I am feeling it has to go up, right. ये अगर सस्टेन करेगा तो पक्का ऊपर जाएगा, मैं आपको इतना बता रहा हूं, ठीक है। चार्ट के आप बेसिस पे देखिए, आप चार्ट को फॉलो करिए, ठीक है। पांच, पांच और दस मिनट का कैंडलस्टिक्स आप वेट करना क्लोज होने का, ठीक है। सस्टेन करते ही शूट अप हो जाएगा। आपको बता दिया है निफ्टी बैंक का व्यू। चलिए हम थोड़ा जान लेते हैं निफ्टी का व्यू कि निफ्टी का ओवरऑल क्या हमको रणनीति लग रहा है। दोस्तों निफ्टी के एनालिसिस जाने उससे पहले दोस्तों अगर आप भी स्टॉक मार्केट में एक प्रोफेशनल ट्रेडर और इन्वेस्टर बनना चाहते हैं, और अगर आप भी चाहते हैं एक्सपर्ट बनना इंट्राडे में, short term positional swing, long term futures and options में, दोस्तों Prabhat Trading Service आपके लिए लेके आई एक ऑनलाइन ट्रेनिंग क्लास जो कि स्टार्ट होने जा रहा है इलेवेंथ ऑफ अगस्त से। तो अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं दोस्तों, आप इस बोर्ड लाइन दिए हुए नंबर पे हमको व्हाट्सएप करके अपनी सीट बुक करवा सकते हैं। दोस्तों जिस प्रकार से आप बिना इंजीनियरिंग की पढ़ाई की आप कभी इंजीनियर नहीं बन सकते, उसी प्रकार से आप मार्केट में बिना सीखे, बिना मार्केट को समझे आप कभी ट्रेडर और इन्वेस्टर नहीं बन सकते। तो यही हम आपको ऑफर प्रोवाइड कर रहे हैं। आप जल्द से जल्द अपनी सीट बुक करवाइए। और दोस्तों ज़्यादा इंफॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं, वहां पे हमने ट्रेनिंग का पूरा इंफॉर्मेशन दे रखा है। तो call it right now and book your seat. दोस्तों इलेवेंथ ऑफ अगस्त के रजिस्ट्रेशन के लिए केवल और केवल आठ दिन रह गए हैं। देखिए निफ्टी बेसिकली एक बॉक्स पैटर्न को इसने तोड़ दिया है, और अगर आपने हमारी वीडियो नहीं देखी है जा सकते हैं दोस्तों, देख सकते हैं, जिसका लिंक मैंने आई बटन में दे दिया है। तो कल हमने आपको क्लियर कट निफ्टी को बाय करने को बोला था, ठीक है। हिट द लाइक बटन अगर आपको वो वीडियो पसंद आई है दोस्तों, तो उसको शेयर भी करिए जितना हो सके दोस्तों, ठीक है। हमने क्लियर कट आपको आपको बोला कि भैया सोलह हज़ार के ऊपर निफ्टी रॉकेट बन जाएगा। आपको पता है निफ्टी ने कितना ही लगाया, सोलह हज़ार दो सौ नब्बे, ऑलमोस्ट तीन सौ पॉइंट का, बताओ तो ऑलमोस्ट तीन सौ, सोलह तीन सौ के आसपास चला गया। ये पावर है, मैं हमेशा बोलता रहता हूँ, राइट। तो हमको ना अभी थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि निफ्टी थोड़ा ना थोड़ा बहुत भाग चुका है, ज़्यादा थोड़ा भाग चुका है, राइट। तो निफ्टी बेसिकली भी रेंज बनाएगा एक से दो दिन, ठीक है। ये आप देख रहे हैं खुद, यहाँ पे खुद देखो ना, यहाँ पे बहुत बढ़िया सा पैटर्न बन चुका है ये वाला। सो बेसिकली एक रेंज बनाएगा तो उसके बाद ऊपर जाएगा, ठीक है। हम फ्रेश बाय करेंगे सोलह हज़ार दो सौ नब्बे के ऊपर, ठीक है। सेल मैं तो देखो करना चाहता नहीं हूँ, अगर अगर आपको करना है तो आप काइंड ऑफ कर सकते हो, अगर आप स्क्रीन पे बैठ, बैठे बैठे रहते हैं तो, तो सोलह हज़ार दो सौ पे शॉर्ट कर सकते हो और कवर कर सकते हो सोलह हज़ार एक सौ तीस के आसपास, ये है रणनीति, ठीक है। बाकी मैं फ्रेश बाय अभी भी करके चलूंगा सोलह हज़ार ऑलमोस्ट दो सौ नब्बे या तीन सौ के ऊपर फॉर श्योर। ऑल राइट दोस्तों, ये है हमारा निफ्टी का रणनीति। तो कल एक्सपायरी बड़ी तगड़ी होने वाली है, देखते हैं। और आ, मैं आपको अभी देने वाला हूं हीरो और जीरो ट्रेड, तो आप बने रहिए वीडियो में। हम जान लेते हैं कि हमारे टेलीग्राम स्टॉक्स ने कैसा परफॉर्म किया। तो देखो जी, आज थोड़ा सा निराशा हमको देखने को मिली, हम उतना तो बेस्ट नहीं कर पाए, ठीक है। हमको रूट मोबाइल में लॉस हुआ, ठीक ठीक है, और रोजारी बायोटेक में लॉस हुआ, राइट, और कैनफिन में थोड़ा बहुत हमको लॉस हुआ, और जे एस डब्ल्यू स्टील में भी उतना, और जे एस डब्ल्यू स्टील भी बहुत बढ़िया नहीं गया दोस्तों, ठीक है। तो आज के दिन उतना नहीं था। देखो हुआ क्या बेसिकली, जब मार्केट चलता है ना तो फ्रंट लाइन चलते हैं, बाकी सारे कैश के स्टॉक शांत रहते हैं, नहीं तो हमारे अदर डेज अच्छे अच्छे स्टॉक चलते हैं, राइट। तो उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा दोस्तों, आज हम आपका दिन पूरा नहीं कर पाए, लेकिन हाँ कल हम फिर से इसी एनर्जी के साथ आएंगे। और अगर आपको जुड़ना है, अगर आपको अगर आपको ट्रेड पाने हैं ना, तो आप ज्वाइन हो सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल में। <laughs> दोस्तों I know काफ़ी लोग यहाँ पे देखेंगे loss making trade, right, but मेरे को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, क्योंकि देखो मैं पैसा बना रहा हूँ, राइट, और बाकी लोग बहुत पैसा बना रहे हैं, राइट, हमारे ट्रेड्स के थ्रू। एक दिन अगर नहीं चले, एक दिन हमारा अगर दिन नहीं रहा तो क्या हो गया, क्या अगला दिन भी हमारा नहीं रहेगा? ऑफकोर्स नहीं, हमारा फॉर श्योर हम हमेशा पैसे बनाएंगे, लेकिन एक दो एक ना एक दिन ऐसा आते रहता है, तो हमको डरना नहीं चाहिए। और एक्सिस बैंक हमको प्रॉफिट दिया, एस आर टी फाइनेंस भी हमको प्रॉफिट दिया, I R C T C भी हमको प्रॉफिट दिया, ठीक है, और टाइटन भी हमको प्रॉफिट दिया। तो ये प्रॉफिटेबल ट्रेड है, ठीक है। <laughs> मैंने पहले लॉस का बताया आप लोगों को ताकि थोड़ा आपको पता लगे, राइट। हमारा प्रॉफिट भी ठीक ठाक हुआ। अगर आपको हमारे साथ जुड़ना है, इस पावरफुल कंटेंट को ग्रैब करना है, आप जुड़ सकते हैं। यहाँ पे हम आपको और भी ट्रेड देते रहते हैं, राइट। ये मैंने कल वीडियो अपलोड की थी, सत्रह हजार टारगेट आने वाला है, रेडी हो जाओ। हाँ जी, आपसे कह रहा हूँ रेडी हो जाओ आप लोग, ठीक है। कोई और यूट्यूब पे नहीं बोलेगा, कोई और यूट्यूब पे नहीं मिलेगा इतना कंफर्म बताने वाला।
दोस्तों मैं आशा करके चलता हूं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आप Share Market के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानना चाहते हैं, अगर आप Share Market के टर्म्स जानना चाहते हैं, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं जो कि यूनिक हैं, तो आप हमको फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पेज पे और इंस्टाग्राम पे। दोस्तों मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार आप सभी को।